हेलो एवरीवन, नमस्कार। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ बिल्कुल अच्छे होंगे, मस्त होंगे। आज आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ pizza की रेसिपी और pizza का जो बेस है वो भी मैं घर पे ही बनाने वाली हूँ। home made pizza होने वाला है। तो सोचा चलिए बच्चे खुश हो जाएंगे, आज घर पे ही पूरा pizza हम रेडी कर देते हैं। तो चलिए देखते हैं कि मैंने pizza कैसे बनाया, क्या-क्या हमें चाहिए और कितना हमें टाइम लगता है, तो वो आप सब देखिएगा। तो यहाँ पे मैंने मैदा ले लिया है और ये मैदा मैं यहाँ पे दो कप ले रही हूँ। मैदा मेरा पहले से ही छना हुआ है। जब भी मैं डब्बे में भरती हूँ बेसन, मैदा, तो ये सब मैं छान के डाल देती हूँ एक ही बार। दो कप हल्के से ही भरे हैं, बहुत ज़्यादा नहीं। उसमें मैंने चार चम्मच लगभग, ये छोटी ही हैं, ये डाल दी हैं सूजी की। सूजी आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं। नमक डाल दिया है टेस्ट के अकॉर्डिंग। और अब मैं इसमें डालूँगी यहाँ पे आधा चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा डाला है मैंने बेकिंग पाउडर और वन चौथाई चम्मच डाला है मैंने बेकिंग सोडा। ये देखिए, तो बेकिंग सोडा ज़्यादा नहीं डालना है, नहीं तो फिर स्मेल हो जाती है बेकिंग सोडे की, बहुत ज़्यादा आती है। मैं कम ही यूज़ करती हूँ। तो आप अगर आपके पास बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर नहीं है तो आप इसमें इनो डाल सकते हैं। और यहाँ पे आधा कप, आधे से थोड़ा सा ज़्यादा मैंने डाल दिया है दही का। दही रूम टेम्परेचर में होनी चाहिए, ठंडी नहीं डालनी है क्योंकि इसमें सूजी डाली है हमने और सूजी थोड़ी सी हार्ड होती है, तो ठंडी दही ना डालें। अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है। ऑयल वगैरह मैंने इसमें कुछ भी ऐड नहीं किया है और इसी कप से मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया है। जितना भी पानी लगेगा अब थोड़ा-थोड़ा मैं इसमें पानी डाल दूँगी। और वो दही के ऊपर डिपेंड करता है कि दही इसमें थोड़ी ज़्यादा कम आप कितनी डाल रहे हो, दही थिक है या फिर पतली है आपकी, तो उस हिसाब से सॉफ्ट सा आटा यहाँ पे लगा लेना है। बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं करूँगी क्योंकि फिर से सूजी डाली है और सूजी पानी थोड़ा सा लेगी सॉफ्ट होने में। तो सूजी का आटा जब भी हम लगाते हैं तो उसको ढीला सा ही बनाना चाहिए। हाँ, अगर आप खाली मैदे का बना रहे हैं तो उसमें थोड़ा सा आप टाइट रखें आटा। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच के करीब ऑयल डाल लिया है जिससे कि आटा अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा। और ऑयल डालने से जो हाथों पे आटा लगा रह जाता है वो जल्दी निकल जाता है, जल्दी उतर जाता है और अच्छे से आटा बाइंड हो जाता है। तो बस ऑयल डाल लिया है और अब इसको अच्छे से थोड़ा सा मैं मसल मसल के यहाँ पे ठीक कर लूँगी और फिर इसको रख दूँगी कम से कम दस से पंद्रह मिनट के लिए। तो आटा हमारा यहाँ पे तैयार हो गया है।
जब तक मैंने सब्ज़ी वगैरह अपनी कट कर ली है और यहाँ पे देखिए 10 से 15 मिनट हो गए हैं। अब मैं इस आटे को यहाँ पे चेक कर रही हूँ तो बहुत ही अच्छे से आटा फूल गया है और नरम नरम हमारा आटा बना है। इससे थोड़ा बहुत हार्ड चल जाएगा, लेकिन वो नहीं है कि मतलब बहुत पूरी वाला आटा आप इसको बना दें हार्ड। हाँ, मेरा थोड़ा सॉफ्ट है, आप इससे थोड़ा सा हार्ड कर सकते हैं, मतलब टाइट कर सकते हैं। तो बस यहाँ पे मैंने सूखा मैदा ले लिया है, साइड में रख लिया है और अब इसके मैं पेड़े बना लूँगी, क्योंकि यहाँ पे मुझे तीन pizza बनाने हैं तो तीन जगह मैं इसको हिस्से वाइज कर लूँगी। तीन बराबर पेड़े इसके बना लेंगे, या फिर आप जितना भी आपका आटा है चार बना सकते हैं, जितने भी बनाने हैं तो एक साथ इसको बराबर हिस्सों में कर लें। तो यहाँ पे मैंने तीन पेड़े इसके बना लिए हैं और बड़े-बड़े से पेड़े ये बन गए हैं। तो बहुत ही फ्लफी सा, बहुत ही अच्छा सा आटा हमारा बना हुआ है। ये देखिए, तो तीनों पेड़े तैयार हो चुके हैं। सूखा आटा लगाकर मैं इनको रख दूंगी और एक-एक करके इनको बेल लेंगे। आटा सॉरी मैदा ही है ये, आटा नहीं है, तो मैदा ही लगाना है। बस मैंने चकला ले लिया है और इसके ऊपर हल्का सा इसको दबा लूँगी। चाहे तो आप इसको हाथ से भी फैला सकते हैं, थोड़ा सा तो ये फैल जाएगा हाथ से, पूरा भी हो जाएगा, लेकिन बस ये है कि प्लेन नहीं होगा। तो बस यहाँ पे मैं इसको बेल लूँगी। तो ये देखिए बेल लिया है इसको, जितना भी करना है, बहुत ज़्यादा पतला इसको नहीं करना है रोटी की तरह, थोड़ा मोटा ही बेस इसका रखना है। तो बेस हमारा तैयार हो चुका है बिल के। ये फोक लिया है और इससे इसमें हम जो है होल बना देंगे आ, सारे में अच्छे से, नहीं तो ये फूल जाएगा और फिर अच्छा नहीं बनेगा। तो ये काम बहुत अच्छे से करना है, ये मेन पॉइंट है pizza बेस बनाने का, नहीं तो बिल्कुल फूल जाएगा अगर ऐसे ही आप इसको तवे के ऊपर डाल देंगे, क्योंकि आटा इतना सॉफ्ट बना है तो इसको फूलने में देर नहीं लगेगी। और मैंने बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं बेला है तो इसीलिए मैंने थोड़ा छोटा ही बेला है। तो इसको मैं यहाँ पे कवर करके छोड़ दूँगी और आंच बिल्कुल लो मैंने कर दी है, क्योंकि फिर इस पर जो है कलर चेंज हो जाएगा, इसका चिट्टियाँ लग जाएंगी, तो वो नहीं हमें करना है। ये देखिए कितना अच्छा सिका है एक साइड से, तो अब मैंने इसको पलट दिया है, तो इस साइड से भी हो जाएगा जब तक मैं अपने दूसरे बेस बेल के तैयार कर लूँगी। और बेस हमारा बहुत ही अच्छा बना है, बिल्कुल रेडीमेड जैसा फ्लफी बेस बना है, वो नहीं है बिल्कुल हार्ड सा, आ, मतलब थिक सा, वो नहीं बना है, बहुत अच्छा बना है। इसी तरह से मैंने दूसरा कर लिया है तैयार। बस सारे ऐसे तैयार कर लेंगे। और ये मैंने यहाँ एक इधर रख लिया है और देखिए कलर बिल्कुल रेडीमेड जैसा है। तो यहाँ पे pizza टॉपिंग लगा लेंगे ये इसके ऊपर अच्छे से। यहाँ पे मैंने एक चम्मच भर के रख ली है, अच्छे से इसको अप्लाई करेंगे इसके ऊपर।
और अब इसके ऊपर मैं डालने वाली हूँ थोड़ी सी सेजवान सॉस या चटनी, तो वो इसमें डाल दी है। मिक्स कर दिया है दोनों को। आप पहले से मिक्स कर सकते हैं या फिर एक भी आप यूज़ कर सकते हैं, दोनों ही एक भी जो भी आपको अच्छी हो वो कर सकते हैं। इसके ऊपर डाल दिया है मैंने चीज़ ग्रेट करके, और ये चीज़ ही मेरे पास रखा हुआ था इसलिए मैं बना रही हूँ। और ये क्यूब्स वाला था, लेकिन कितने ही सारे क्यूब्स रखे हुए थे, तो बस ये मैंने कर लिया है। इसके ऊपर रख ली है शिमला मिर्च, टमाटर जिनके बीज निकाल लिए हैं और प्याज, तो ये सब कर लिया है। फिर से इसके ऊपर डाल दिया है चीज़, और चीज़ डालने के बाद फिर मैंने डाल दिया इसके ऊपर ओरिगेनो, और यहाँ पे अंश डाला है ओरिगेनो, लेकिन उससे डल नहीं रहा था। फिर मैंने अपना देसी स्टाइल अपनाया और फटाफट से हाथ में लिया और हाथ से <laughs> डाल दिया, और चिली फ्लेक्स डाल दिए हैं। तो देसी स्टाइल में हमारा pizza बन रहा है, लेकिन बना ज़रूर देसी स्टाइल में है, कम इंग्रेडिएंट्स के साथ बना है, जो घर में है, किसी ऐसी स्पेशल तैयारी के साथ नहीं बना है। लेकिन जो देसी बना है ना, तो टेस्ट उसका बहुत ही ज़्यादा बढ़िया आया था, बहुत ही ज़्यादा बढ़िया। बच्चे बहुत ज़्यादा खुश हो गए। अगर आपके बच्चों को भी pizza खाने का मन हो रहा है और बाहर से ला नहीं सकते, कोई लाने वाला नहीं है या आपको मंगाना नहीं है बाहर से, तो आप इस तरह से तैयार करके बच्चों को दे सकते हैं। और घर में शिमला मिर्च भी लगभग होती हैं, टमाटर प्याज सब घर में होता है। तो इसी तरह से मैं यहाँ पे दूसरा pizza रेडी कर लूँगी। उसको मैंने रख दिया है, कवर करके छोड़ दिया है, और हद से हद चार से पाँच मिनट में ये हमारा रेडी हो जाएगा। बस करना क्या है, ये चेक करना है कि बस जो चीज़ हमने उसके ऊपर डाला है वो मेल्ट होना चाहिए, और इतना भी तेज़ आंच ना कर दे कि नीचे से वो जल जाए। बहुत ही लो हीट मैंने रखी हुई है। यहाँ पे दूसरे बेस भी मैंने इसी तरह से तैयार कर लिए हैं, इनको भी मैं ऐसे ही रेडी कर लूँगी जब तक हमारा pizza हो जाएगा। तो ये देखिए pizza रेडी है, बहुत ही मस्त बना है, कोई ऑलिव नहीं, बहुत सारे सामान ऐसे नहीं है जो इसके ऊपर नहीं है। तो इसको मैंने निकाल लिया है और यहाँ पे ये भी तैयार हैं। अब इनको हम सेक लेंगे। तो इनको मैं दो तवे के ऊपर साथ साथ ही रख दूँगी, एक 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 के ऊपर रख दूँगी और एक एक के ऊपर रख दूँगी। <laughs> तो इस तरह से ओरिगेनो डाल दिया है और चिली फ्लेक्स डाल दिए हैं। तो ये सब हमारा हो गया है तैयार। और मैंने ना इसको पहले ही निकाल लिया। देखिए दोनों जब तक मेरे रेडी नहीं हुए थे तब तक ये हो चुका था। अगर पूरा टाइम में मैं इसको निकालती तो नीचे से जल जाता। बहुत ही अच्छे सिके हैं। तो ये दोनों मैंने इसके ऊपर रख दिए हैं। पैन में ज़्यादा अच्छा सिकता है, तवे पे इतना अच्छा नहीं सिका था, उसमें टाइम लगा था क्योंकि तवा ना मेरा बहुत भारी है ये। तो नॉन स्टिक पैन में बनाया है, एक प्लेट में रखा है, दोनों वहाँ रख दिए हैं। और यहाँ बीच में मैं थोड़े से बर्तन है, जब तक चार मिनट का लगभग टाइम है मेरे पास, तो ये थोड़े से मैं बर्तन कर लूँगी।
तो इस तरह से काम मेरा जल्दी हो जाएगा। और आज खाना कोई ज़्यादा नहीं मैं बनाने वाली हूँ शाम का, क्योंकि बच्चों का तो इटालियन तैयार हो गया है, वो तो खाएंगे आज इटालियन डिश। तो आप भी अपने बच्चों को इस तरह से जल्दी जल्दी बना के pizza घर पे दे सकते हैं, आपके बच्चे बहुत ज़्यादा खुश हो जाएंगे। सभी के बच्चों को pizza बहुत पसंद होता है, तो pizza मिल जाए ना तो बच्चे डांस करने लगते हैं, नाचने लगते हैं। तो बस ऐसा ही कुछ है। और यहाँ पे देखिए बर्तन मैंने छोड़ दिए हैं बीच में ही, तो इनको आ गई हूँ मैं यहाँ पे चेक करने के लिए। और pizza ये भी रेडी हो चुका है, बहुत ही बढ़िया सिका है। लेकिन तवे वाला मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा था, तो इसको मैं इसी पे पलटूँगी पैन में ही। तवा भारी है और नीचे से बिल्कुल भी गर्म नहीं हो रहा था, मैंने आंच लो रखी थी तो उस पे से हटा दिया है और थोड़ा सा मैं इसी पे इसको कर लूँगी। तो ये देखिए देसी अंदाज में ही कट हो रहा है और मेरे काम सारे देसी अंदाज में ही होते हैं क्योंकि हम देसी हैं। pizza कटर भी जो है लिया नहीं जा रहा। कई बार सोचती हूँ जिस दिन pizza बनता है खासकर, लेकिन फिर भूल जाती हूँ। आज याद आ रहा है फिर भूल जाऊँगी। तो इस तरह से मैंने इसको कट कर दिया है और बस एक बचा है उसको भी निकाल लेते हैं, सबको कट कर लेंगे और फिर जो है बच्चे एंजॉय करेंगे। ये भी आने वाले हैं ऑफिस से, टाइम हो चला है इनका भी आने का। और ये देखिए मन हो रहा है ना एकदम खाने का। आय हाय कितना टेस्टी दिख रहा है इस टाइम भी जब मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ, लेकिन जब तक तो सबने खा पी लिया, पुराना भी हो गया खा के। और ये देखिए पापा हैं, दीदी हैं, सब लोग हैं। तो pizza में सबको कुछ नहीं होता, थोड़ा थोड़ा pizza, थोड़ा थोड़ा समोसा। तो आज यहाँ पे समोसा pizza पार्टी चल रही है। समोसा ये लेके आ गए हैं बाहर से रेडीमेड, ये रखी है चटनी। तो आज हमारी फुल पार्टी होने वाली है, आइए आप लोग भी हमारी पार्टी एंजॉय करिए।
आज की recipe अगर आपको पसंद आई है तो इस recipe के लिए ही like दे दीजिएगा। ढेर सारे like, ढेर सारे सब्सक्राइबर, ढेर सारे व्यू। तो चलिए करती हूँ एंड इसी के साथ, मिलूँगी कल आपसे एक अच्छे से प्यारे से वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye, thank you for watching.